नमस्कार मना नाम कृष्णपाल राठोर है और आप महारो राजगर्ण का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं दरसल मुक्य मंत्रे शिवराज सिंग चोहान राजगर्ण जीले पर महरबान हुए हैं जीले के कलेक्टर और एस्पी साहब के साथ मुक्य मंत्रे शिवराज सिंग चोहान ने बेठक की और ये बेठक राजगर्ण के विकास कार्यों को लेकर थी राजगर के विकास कारों पर लेकर एक एक जो बिंदू है किस तरह से शिवराज सिंग चोहान ने कलेक्टर और S.P. से पूछे और कलेक्टर और S.P. साब ने भी किस तरह से उनका जवाब दिया है हम एक एक करके आपको समझाएंगे बरहाल मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान राजगर जीले पर इतने महरबान क्यों है आप समझ सकते हैं आने वाले आगामी चुनाओं में राजगर जीला महतवपूर्ण भूमी का है विदान सबा चुनाओं की तो निश्चित तोर पर राजगर जीले पर उनका ज्यादा फोकस है क्योंकि राजगर जीला हमेशा 50-50 रहा है कभी भाजपा का नहीं हुआ कभी कोंग्रेस का नहीं हुआ आदा भाजपा और आदा कोंग्रेस का हुआ है इसलिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान और पुर्व मुख्यमंत्री दिग्विजे सिंग भी इस जिले में आते जाते रहे हैं वरहाल अब मुख्य खबर पर आते हैं मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने सबसे पहला जो सवाल पूछा वो था कि प्रधान मंत्री आवास जोजना में कितने लोगों को लाब मिला है और कितने लोगों को लाब मिलने वाला है और कितने लोगों के घर बन चुके हैं कलेक्टर ने इसका पूरा आंकडा मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान को दिया और उन्होंने बताया है कि इतने घरों को लाब मिला है इतने घरों को नहीं मिला है और इतने घरों को मिलने वाला है वो जो आंकडे उन्होंने बताये हैं वो सरकारी आंकडे हैं अब हकीकत में मुख्यमंत्री भी नहीं समझते होंगे और हकीकत में हम सब समझते हैं क्योंकि ह हम जमीन पर रहते हैं तो आप भी जानते हैं कि गरीबों का हक प्रधान मंत्री आवाज से उजना में छीना गया है तो वो जो हक है वो कब लोटेगा साहब आप उसकी धरातल पर जाच कब करवाएंगे ये तो पता नहीं वरहाल आकड़े जरूर उन्होंने कलेक्टर साहब न बात नहीं है केवल ब्यावरा तेसिल में परिशानी है फानी को लेकर और उसको भी लेकर प्रयास किये जा रहा हैं मंत्री ने ये दिलासा देते हुए कहा कि आप ब्यावरा तेसिल के लिए पानी की उचित विवस्था करवाईए ताकि हम आने वाले समय में ब्यावरा तेसिल को पानी की कमी महसूस ना होने दे जो भी साशन की तरफ से मदद लगीगी वो हम करेंगे ये मुख्यमेंत्री की अच्छी रहा है बारातियों वाले जो मामले 24 आयत तो ग्रामीं इलाकों में थोड़ा से खराब महुन होले हमने 61 अतिक्रमन कार्यों के घर दे हैं और हमने दबंगों से जो जमीन अतिक्रमन की थी वो मुक्त करवाई है कई सारी एकर जो जमीन है वो हमने मुक्त करवाई है यह एसपी साब ने कहा तो मुख्य मंत्र ने कहा कि आप दबंगो पर उचित से उचित कारवाई कीजिएगा दबंगो पर बिल्कुल भी रहम मत खाईएगा जो गुंडा बदमाज दादा लोग हैं जो लोगों को डराते दमकाते हैं उन पर बिल्कुल रहम खाने की जरुवत नहीं है उन पर ततकाल प्रभाव से कारवाई कीजिए हमारी तरफ से आपको फुली छूट है इसके अलावा एक पॉइंट था आंगनवाडी को लेकर तो बोला गया कि आंगनवाडी की तरफ प्रुजान बढ़ाने के लिए आप क्या कर रहे हैं तो कलेक्टर साब ने जवाब दिया कि इसमें हमारे सांसस साब भी प्रतिभागी हैं वो भी आंगनवाडियों को गोद ले रहे हैं तो मुख्य मंत्रे ने कहा कि आप जरूरी नहीं है कि आप बहुत सारे आंगनवाडी गोद ले एक या दो ही आंगनवाडी गोद ले ताकि उनको आप अच्छे से बनाएं लेकिन उनको आप अच्छे से चमकाएं ताकि जो गरीब बच्चे हैं उनको अच्छे से सुईदा मिल सके और लोगों का भी रुजान रांगनवाडी की तरफ हो अब सबसे महतुपूर्ण बात उन्होंने कुंडालिया और मोहनपूरा को लेकर कही कि हमने ये सोगात राजगरवासी को दी और राजगरवासी को इसलिए दी क्योंकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने इस केंदर की योजना को अपना बताते हुए भी ये बात कही है कि हमने इस शियोजना को दी है और ये इसलिए दिया है ताकि राजगरवासी किले के उमड रही है इसको लेकर आप समझ सकते हैं कि क्या वजा हो सकती है बाकी जो भाजपा वाले हैं ये समझ सकते हैं कि आप मुख्यमंत्री ने मीटिंग लिए और राजगर के बारे में सोच सकते हैं और सोचते हैं हमारे मुख्यमंत्री और भी तमाम सारी चीजें सबके अपने अपने point of view है आप भी कमेंट में बताइएगा कि राजगार का कौन सा मुद्धा है जो मुख्य मंत्री ने छोड़ दिया है इसके अलावा भी दो चार मुद्धे ओर थे जो मुझे इतने खास नहीं लगे इसलिए मैं उनको वीडियो में बचाना उचित नहीं सम की तो उनोंने मुख्य मंत्री ने उनको टोक दिया नरसिंगड की विदायक को कि आप कमिया मत गिनवाईए क्योंकि हम अभी विकास कार्यों को लेकर चर्चा कर रहे हैं बाद में आप आपके साथ एक वेठक की जाएगी उसमें आप नरसिंगड की कमिया भी गिनवा दिए कैसी तो यह तमाम सारी चीजह नरसिंगड हाला की राजगड जीले का नहीं मद्रडेश का मिनीक memory उसको माना जाता है तो प्रेटन के मामले में में उसमें सुधार की जरुवत है और और सुधारा जा सकता है तो तमाम सारी चीज़े हैं राजगरवासी भी हमें कमेंट में बताईएगा कि मुख्यों मंत्री की क्या कमी आपको लगी जो उन्होंने उस मुद्दे पर बात नहीं की राजगरवासी इनने चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजेग तो निशित तोर पर हम मिलकर कोशिश करेंगे कि राजगर की तस्वीर जो है जो पिछडा पन जो राजगर में है वो मिलकर बदलेंगे वैसे बदलने वाले हम कोई होते नहीं है लेकिन प्रयास आपके साथ हम लोग कर सकते हैं अब वीडियो को हंते तक जिन्होंने देखा और उनके लिए खुशकबरी ये है कि हम राजगर के साथ अब इंदौर में भी लोन्च होने जा रहे हैं और यही चेनल राजगर के साथ इंदौर को भी कवर करेगा और इंदौर अपना नजदी की जिला है इंदौर से राजगर वासियों का लगाओ भी है क्योंकि जो भी व्यक्ति राजगण में रहता है उसका बेटा या जो युवा है वो अधिकतर लोग इंदोर में रहकर पढ़ाई करते हैं अधिकतर लोग इंदोर में रहते हैं इंदोर से जुडाव है जो व्यपारी वर्ग है वो भी माल खरीदने जाता है तो अधिकतर राजगण का व्यप काशक बताते हैं लोग हम इंदोर की कमियां बताएंगे हम इंदोर में क्या कमी है वो महां की नगर निगम को इतने बड़े शेहर के नेताओं का इंटर्वू करने की कोशिश करेंगे बड़े बड़े नेता रहते हैं इंदोर में तो यह है खुशकबरी कि इंदोर में भी लोन्चोंगे और बाकी आप लोगों का प्यार हमेशा बना रहे राजगरवासियों का प्यार हमेशा बना रहे बस यही उम्मित के साथ अब भी वीडियो को बंद करते हैं माकि मुख्य मंतरी ने जो कमिटमेंट की है मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चोवान ने जो बोला है उसमें आप लोग कहां तक सेमत है क्या क्या आपको कमिया लगती है यह वह भी जरूर बताएं कोशिश कीजिए ताकि हमें भी पता चले कि यह कमिया है यह नहीं है तो यह सुधार होने चाहिए और यह नहीं होने चाहिए तो यह जो चीज़ें यह आप लोगों की जिम्मेदारी आप लोग भी बताएं तो बरहाल चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले ताकि आने वाले समय में आपको राजगर की इसी तरह की खबरे मिलती रहे आपका अपना चेनल है सपोर्ट जरूर कीजिएगा नया युवा है राजगर को बदलने की कोशिश कर रहा है और खिलाप में तो कई सारे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है चलता रहता है बाकी चेनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बहुत बहुत धन्यवाद